जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि मैं देख सकता हूं राजवीर हमारे साथ के बच्चे जुड़ चुके हैं। आइए कहानी को शुरू करते हैं और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम आपके साथ जुड़े हुए हैं और आज मैं आपको एक बहुत बेहतरीन टॉपिक के बारे में बताने जा रहा हूं। और वो टॉपिक कोई छोटा मोटा टॉपिक नहीं है, वो टॉपिक एक चर्चा का टॉपिक है। वो टॉपिक एक इतना महत्वपूर्ण टॉपिक है कि बड़े बड़े एग्जामों में भी पूछा जाता है। और उस टॉपिक का नाम आप सब जानते ही हैं, थंबनेल आपने देखा ही है। वो टॉपिक है हमारा Buddhism. आज हम बात ही करने जा रहे हैं बौद्ध धर्म के बारे में। एंशिएंट इंडिया का हमारा एक टॉपिक Buddhism, जिस पर हम आज और आपके साथ आए हैं ऑनलाइन चर्चा करने के लिए। Good evening Anushka, Vihan Khan sir fans club. चलिए मेरे प्यारे बच्चों, आप सब ऑनलाइन आ चुके हैं, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका KD LIVE के यूट्यूब चैनल पर। और आप सब साथ साथ वीडियो को लाइक करते चलें और चैनल को भी शेयर करते चलें। तो मेरे प्यारे बच्चों, बातें हम पॉइंट टू पॉइंट करेंगे और आज हम बातें ही करने जा रहे हैं बौद्ध धर्म के बारे में। और एक बात आप सब जानते हैं, बात है प्राचीन काल की, बात है एंशिएंट इंडिया की। और जब हमारे एंशिएंट इंडिया में आ, हमारा हिंदू धर्म चल रहा था, तो एक बात आप जानते हैं कि किसी भी नए धर्म की जब शुरुआत होती है, किसी भी नए धर्म का जब उदय होता है, तो उसके पीछे कई सारे कारण होते हैं। और उनमें से एक कारण ये भी होता है कि लोगों को बदलाव चाहिए होता है, लोगों को परिवर्तन चाहिए होता है। परिवर्तन संसार का एक नियम है और परिवर्तन बहुत ज़रूरी चीज़ है। कहा जाता है कि एंशिएंट इंडिया में हिंदू धर्म चल रहा था और हिंदू धर्म में समाज में वर्ण व्यवस्था चल रही थी। और वर्ण व्यवस्था के तहत हमारा भारतीय समाज चार वर्णों में बटा हुआ था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। कहते हैं इतिहासकार कि हमारे ऋग्वेद के दसवें मंडल के अनुसार हमारा जो समाज था चार वर्णों में बटा हुआ था। और ब्राह्मण कहा जाता है कि ब्रह्मा जी के मस्तक से जन्म लेते हैं और ब्राह्मणों का काम समाज में शिक्षा देना, शिक्षा लेना। और क्षत्रिय ब्रह्मा जी की भुजाओं से जिनका जन्म हुआ, क्षत्रियों का काम था समाज में एडमिनिस्ट्रेशन को चलाना, रूल्स एंड रेगुलेशन को ऑपरेट करना, ये सब काम क्षत्रियों का था, राज करने का काम। ब्रह्मा जी के मध्य भाग से वैश्य और ब्रह्मा जी के चरणों से जन्म हुआ शूद्र का। पूरा समाज चार वर्णों में बटा हुआ था।
कहा जाता है कि पूरे के पूरे इन चार वर्णों में सबसे शक्तिशाली और ताकतवर हुआ करते थे ब्राह्मण और क्षत्रिय, और ब्राह्मणों और क्षत्रियों के द्वारा ही पूरे एडमिनिस्ट्रेशन को, पूरे सामाजिक क्रियाकलापों को चलाया जाता था। उसी समय जब वैश्यों और शूद्रों की स्थिति नाजुक होती चली जा रही थी, तभी एक नए धर्म का उदय होता है और वो धर्म था बौद्ध धर्म, Buddhism. और आप सब जानते ही हैं कि बौद्ध धर्म की जब बात की जाती है तो हम बात करते हैं बौद्ध धर्म के संस्थापक की। और आप सबको पता ही है कि बौद्ध धर्म के संस्थापक was the founder of Buddhism. तो आप सब जानते ही हैं कि बौद्ध धर्म के संस्थापक थे गौतम बुद्धा। इन्हीं को हम महात्मा बुद्ध या गौतम बुद्ध भी कहते हैं। और आपको बता दें, गौतम बुद्ध ही इतिहास में फेमस हुए हैं लाइट ऑफ एशिया के नाम से। गौतम को ही कहा जाता है एशिया का ज्योतिपुंज। गौतम बुद्ध को ही हम लाइट ऑफ एशिया या आप कहें एशिया का ज्योतिपुंज कहते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम कहानी को गौतम बुद्ध से ही शुरू कर रहे हैं और कहानी गौतम के ही इर्द गिर्द आज चलती रहेगी। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, महात्मा बुद्ध, गौतम बुद्ध, आज कहानी हमारी गौतम बुद्ध के बारे में ही चलेगी। आइए पहले मैं आपको गौतम बुद्ध के बारे में कुछ बेसिक बातें बताता हूं, फिर कहानी को मैं समझाते हुए चलता हूं। कुछ महत्वपूर्ण बातें, फैक्चुअल बातें जो पेपर में पूछी जाती हैं। आप सब जानते ही हैं कि गौतम बुद्ध का जन्म ईसा के जन्म से पाँच साल पहले, ये बात आप सब जानते हैं, बीसी का मतलब ईसा पूर्व, ईसा के जन्म से पाँच साल पहले गौतम का जन्म नेपाल के कपिलवस्तु नामक जगह पर लुम्बिनी नामक गांव में हुआ था। नेपाल के कपिलवस्तु में लुम्बिनी नामक जगह पर गौतम का जन्म ईसा के जन्म से पाँच साल पहले हुआ था। गौतम के फादर या हम कहें गौतम के पिता शुद्धोधन, <clears throat> गौतम के पिता थे शुद्धोधन।
जो कि कपिलवस्तु के ही शासक हुआ करते थे। गौतम के फादर थे शुद्धोधन, जो कि कपिलवस्तु के ही शासक हुआ करते थे। और शुद्धोधन जो थे, यह एक शाक्य कुल के क्षत्रिय ही थे। शुद्धोधन एक शाक्य कुल के क्षत्रिय थे, कपिलवस्तु के शासक थे। और आप जानते हैं क्षत्रियों का काम ही होता था एडमिनिस्ट्रेशन को चलाना, क्षत्रियों का काम था प्रशासन को हैंडल करना, राज को चलाना। क्षत्रिय यही काम किया करते थे और क्षत्रिय इन कामों को करने के लिए मदद लेते ही थे किसकी? ब्राह्मणों की। ब्राह्मणों का पद समाज में एक सर्वोच्च पद था, सबसे ऊपर बैठा करते थे ब्राह्मण, और ब्राह्मणों के ही आदेशों से, ब्राह्मणों के ही बात विचार से, ब्राह्मणों के ही द्वारा दिए गए दिशा निर्देश से क्षत्रिय एडमिनिस्ट्रेशन को चलाया करते थे। कहा जाता है शाक्य कुल के क्षत्रिय थे शुद्धोधन, कपिलवस्तु के राजा थे शुद्धोधन। और शुद्धोधन के घर में ही पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में जन्म हुआ इनके पुत्र का। और इनके माँ का नाम क्या था? सिद्धार्थ की माँ का नाम तो आप जानेंगे, सिद्धार्थ की माता महामाया। सिद्धार्थ की माँ का नाम था महामाया। और आप जान के हैरान होंगे कि सिद्धार्थ के जन्म के मात्र सातवें दिन ही इनकी माँ महामाया की मृत्यु हो गई। सिद्धार्थ के जन्म के सातवें दिन इनकी माता महामाया की मृत्यु हो गई, she died. Paper में बच्चों से कई बार प्रश्न पूछा गया कि सिद्धार्थ की माँ महामाया की मृत्यु के बाद सिद्धार्थ का पालन पोषण किसने किया? तो मेरे प्यारे बच्चों, आप सब जानते ही हैं कि हमारे देश में, भारत देश संस्कारों का देश, भारत देश संस्कृतियों का देश, हमारे देश में वो महिला जो माँ के बाद दूसरा स्थान प्राप्त करती है, माँ जैसी दूसरी स्त्री जो होती है, हमारे देश में उसे मौसी कहा जाता है। आपसे प्रश्न पूछते हैं कि सिद्धार्थ का पालन पोषण किसने किया? तो आप सब जानते रहेंगे सिद्धार्थ का पालन पोषण किया इन्हीं की मौसी ने, और उनका नाम था प्रजापति गौतमी। सिद्धार्थ की मौसी प्रजापति गौतमी ने ही सिद्धार्थ का पालन पोषण किया था, सिद्धार्थ को पाला पोसा था। और प्रजापति गौतमी हमारे लिए एक महत्वपूर्ण स्त्री हैं, क्योंकि प्रजापति गौतमी ही आगे चलकर सिद्धार्थ की प्रथम महिला शिष्य, फर्स्ट फीमेल डिसाइपल, या हम कहें प्रथम महिला शिष्य बनी प्रजापति गौतमी ही। मेरे प्यारे बच्चों, अब एक छोटी सी कहानी सुनो आप, एक छोटी सी कहानी सुनिए, फिर मैं इस कहानी को आगे बढ़ाता हूं और आपको और भी चीजें समझाता हूं। महात्मा बुद्ध, अब एक छोटी सी बात आप समझेंगे। महात्मा बुद्ध, जिनको हम गौतम बुद्ध के नाम से जानते हैं, इनके बचपन का नाम क्या था? तो आप एक बात आप और जान लीजिए, जब हम इतनी बातें जान ही रहे हैं तो इनका चाइल्डहुड नेम इनके बचपन का नाम तो आप सब जानते ही हैं इस बात को, इनके बचपन का नाम था सिद्धार्थ। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था। मेरे प्यारे बच्चों, अब एक बात, छोटी सी कहानी सुनो, तब मैं इस कहानी को और आगे बढ़ाता हूं और आपको चीज़ों को समझाते हुए चलता हूं। कहा जाता है कि राजा शुद्धोधन जो कि शाक्य कुल के क्षत्रिय हैं, शाक्य कुल के क्षत्रिय हैं और कपिलवस्तु नेपाल के शासक हैं, इनके घर में ईसा के जन्म से पाँच सौ तिरसठ साल पहले एक बच्चे ने जन्म लिया। तो एक बात आप सब जानते ही हैं कि भारत देश में आज भी हमारे यहाँ बच्चे के जन्म से लेकर मृत्यु तक सोलह संस्कारों की व्यवस्था है। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार बच्चे के जन्म से मृत्यु तक, गर्भधारण से मृत्यु तक सोलह संस्कार होते हैं। नॉर्मली हमें उनके बारे में पता नहीं होता, हम और आप नॉर्मली एक ही संस्कार जानते हैं, वो है अंतिम संस्कार। एक होता है नामकरण संस्कार। आप जानते हैं भारत देश की संस्कृति तो बहुत उच्च संस्कृति है, भारत देश का कल्चर दुनिया का सबसे श्रेष्ठ कल्चर है। और हमारे यहाँ हमारे जो ऋषि मुनि हुए, हमारे जो पूर्वज हुए, वो सब के सब एक से बढ़कर एक ज्ञाता थे। और आप जानते हैं कि हमारे यहाँ तो हर काम ग्रह नक्षत्रों को देखकर किया जाता है, हर काम विधि विधान से, रीति रिवाज से किया जाता है। और ये बहुत ही साइंटिफिक तरीके से होता है काम। धर्म से जितनी भी चीज़ें हमारी जुड़ी हैं सब बहुत ही वैज्ञानिक तरीके से काम करती हैं। तो मैं आपको ये बता रहा था कि बच्चे का जब जन्म हुआ तो राजा शुद्धोधन ने बच्चे का नामकरण संस्कार कराया। सोलह संस्कारों में एक संस्कार होता है नामकरण संस्कार, और नामकरण संस्कार के तहत ब्राह्मणों को बुलाया जाता था और ब्राह्मणों को बुलाकर ब्राह्मणों के द्वारा बच्चे का ग्रह नक्षत्र देखकर नाम रखा जाता था। आप जानते हैं आज ही बहुत सारे काम हमारे ब्राह्मणों के माध्यम से ही होते हैं, जैसे शादी विवाह का काम, अन्य काम भी ब्राह्मणों की मदद से ही होते हैं। वैसे ही एक नामकरण संस्कार के तहत भी राजा शुद्धोधन ने बड़े विद्वान ब्राह्मणों को न्योता दिया और बच्चे का नामकरण संस्कार करवाने की विधि चलवाई। कहा जाता है कि उन ब्राह्मणों ने बच्चे का नामकरण संस्कार किया और उन्हीं ब्राह्मणों ने बच्चे का नाम रखा सिद्धार्थ। राजा शुद्धोधन के घर में बच्चे का जन्म हुआ, नामकरण संस्कार कराया गया और नामकरण संस्कार के तहत ही बच्चे का नाम ब्राह्मणों के द्वारा सिद्धार्थ रखा। ब्राह्मण बड़े विद्वान थे, मानते हैं कि हमारे यहाँ ब्राह्मणों के पास इतनी विद्या थी, इतना ज्ञान था कि ब्राह्मणों को लोग ईश्वर के तौर पर पूजा करते थे और उन्हें त्रिकालदर्शी कहा जाता था कि ब्राह्मण देवता आप तो त्रिकालदर्शी हैं। त्रिकालदर्शी का मतलब जिसे तीनों कालों का ज्ञान हो, भूत भविष्य वर्तमान सब जानता हो।
कहा जाता है कि जब ब्राह्मणों को, ब्राह्मणों ने बच्चे का नाम रखा सिद्धार्थ, तो सिद्धार्थ नाम रखने के बाद ब्राह्मणों को भोजन कराया गया, दान दक्षिणा दी गई और राजा शुद्धोधन अब ब्राह्मणों को विदा कर रहे थे। उसी समय राजा शुद्धोधन के मन में ये इच्छा जागी, राजा शुद्धोधन के मन में ये इच्छा जागी कि अब मेरा इकलौता बेटा है, जन्म हुआ है, मैं जरा ब्राह्मणों से पूछ लूं कि इसका भविष्य कैसा होगा, ये आगे चलकर क्या बनेगा, क्या करेगा, जीवन में इसका भविष्य कैसा होगा। हमारे यहाँ आज भी देखा होगा आपने कि अक्सर लोग बच्चे का भविष्य जानना चाहते हैं, कुंडलियां बनवाते हैं और भविष्य जानने की बड़ी लालसा रहती है। कहा जाता है कि जब राजा शुद्धोधन उन ब्राह्मणों के पास आए और ब्राह्मणों से हाथ जोड़कर राजा शुद्धोधन ने निवेदन किया कि ब्राह्मण देवता, आप तो त्रिकालदर्शी हैं, आप तो व्यक्ति का भूत भविष्य वर्तमान वर्तमान सब जानते हैं, तो जब आप लोग इतने विद्वान हैं, ज्ञानी हैं, तो मेरी एक छोटी सी विनम्र निवेदन है, या आप कहें एक विनम्र विनती है, और विनती सिर्फ इतनी सी है कि आप लोग कृपया मुझे मेरे बच्चे के बारे में थोड़ी सी भविष्यवाणी कर दें, बता दें कि मेरा बच्चा बड़ा होकर क्या बनेगा। कहा जाता है कि ब्राह्मण मंद मंद मुस्कुराए और मंद मंद मुस्कुराकर ब्राह्मणों ने राजा शुद्धोधन से कहा कि देखो राजन, भविष्य को काल के गाल में ही रहने दो, भविष्य न जानो तो ही अच्छा है, क्योंकि जब तक मनुष्य भविष्य को नहीं जानता तब तक जीवन को वह एक निश्चिंत होकर जीवन को खुशी खुशी जीता है। लेकिन जैसे ही मनुष्य को अपना भविष्य पता चल जाए, भविष्य में जान जाए चीज़ें क्या होने वाली हैं, तो उसके जीवन को जीने का सारा रस ही समाप्त हो जाता है। तो भविष्य तो काल के गाल में ही रहे, भविष्य को न तो कोई जाने तो ही अच्छा है। लेकिन शुद्धोधन इस बात को समझे नहीं। शुद्धोधन ब्राह्मणों से जिद पर आए और बोले, ब्राह्मण देवता कुछ तो बता दीजिए। कहा जाता है फिर जब बार बार शुद्धोधन जिद करने लग गए तो फिर एक ब्राह्मण उन्हीं में से खड़े हुए और बोले कि ठीक है राजन, तुम बहुत ही ज़्यादा हट कर रहे हो, जिद कर रहे हो, तो हम तुम्हें थोड़ी सी बातें बता ही देते हैं। तुम्हारे बच्चे का मस्तक पढ़कर, तुम्हारे बच्चे का ललाट देखकर, तुम्हारे बच्चे की मस्तक की रेखाओं को देखकर हम ये कह सकते हैं कि ये बच्चा बहुत ही ओजस्वी है, बहुत ही तेजस्वी है, और आगे चलकर ये बच्चा या तो एक बहुत बड़ा चक्रवर्ती सम्राट बन जाएगा या बन जाएगा एक संन्यासी, एक मोंक, एक साधु। कहा जाता है कि जब तक बात एक सम्राट बनने की थी, जब तक बात चक्रवर्ती सम्राट बनने की थी, राजा शुद्धोधन बड़े खुश हुए। शुद्धोधन के चेहरे पर प्रसन्नता के भाव रहे, परंतु जैसे ही उन ब्राह्मणों ने ये कहा कि राजन, ये लड़का एक संन्यासी, मोंक या एक भिक्षुक भी बन सकता है, शुद्धोधन के चेहरे से सारा नूर उतर गया, शुद्धोधन के चेहरे से सारी खुशी चली गई। शुद्धोधन बहुत ही विचलित हुए और शुद्धोधन के मन में अब एक प्रश्न गूंजने लगा कि मेरा इकलौता पुत्र है और ब्राह्मण कह रहे हैं कि ये संन्यासी भी बन सकता है। राजा शुद्धोधन बड़े विचलित परेशान हुए और शुद्धोधन ब्राह्मणों के सामने हाथ जोड़कर खड़े हो गए और बोले, ब्राह्मण देवता, बीच अधर में छोड़कर मत जाइए, स्पष्ट करके जाइए, या तो सम्राट या तो संन्यासी, क्या बनेगा क्लियर बता के जाइए। कहा जाता है ब्राह्मणों ने फिर यही बात कही कि राजन मत जानो भविष्य, भविष्य न जानो इसी में भलाई है, भविष्य न जानो यही अच्छाई है। परंतु राजा शुद्धोधन बार बार जब जिद करने लग गए तो ब्राह्मणों ने कहा ठीक है राजन, जब जानना ही चाहते हो तो स्पष्ट जान लो, तुम्हारे यह बच्चा ये तो पूर्व जन्म का योगी है, पूर्व जन्म का संन्यासी है, पूर्व जन्म का कोई बहुत ही महान आत्मा है ये। कुछ काम इसके पूर्व जन्म में अधूरे रह गए थे, जिन कामों को पूर्ण करने इसने दोबारा से जन्म लिया है, और ये बच्चा एक संन्यासी ही बनेगा, ये योगी बनेगा, ये दुनिया को रास्ता दिखाएगा, जीवन जीने का तरीका सिखाएगा और समाज को एक नेक राह पर लेकर जाएगा। ऐसा उन ब्राह्मणों ने कहा और कहा कि बस राजन, अब हम तुम्हें और इसके आगे कुछ नहीं बताएंगे, हमें विदा करो, हमें यहां से जाने दो। कहा जाता है कि फिर राजा शुद्धोधन जब ये जान गए तो शुद्धोधन ने एक प्रश्न और पूछा कि हे ब्राह्मण देवता, सब बता ही रहे हो तो एक लाइन और बता दो, इसके बाद मैं आपसे कुछ नहीं पूछूंगा। एक अंतिम प्रश्न मेरा और ये है, कब बनेगा? आपने कह दिया कि ये ब्राह्मण बनेगा, ये सन्यासी बनेगा, परंतु कब बनेगा, जरा इस पर भी थोड़ा प्रकाश डाल दें। कहा जाता है कि शुद्धोधन को बताया ब्राह्मणों ने कि देखो शुद्धोधन, हम तुम्हें स्पष्ट तो नहीं बता सकते, परंतु इशारा कर सकते हैं, और हम तुम्हें इशारे में ये बता रहे हैं कि जिस दिन तुम्हारे इस बच्चे को ये पता चलेगा कि जीवन में दुख किसे कहते हैं, जीवन में कष्ट क्या होता है, जीवन में समस्याएं क्या होती हैं, बस फिर इसे कोई नहीं रोक पाएगा और ये सन्यासी बन जाएगा। जैसे ही ऐसी बातें कहीं राजा को ब्राह्मणों ने, ब्राह्मणों ने इनसे विदा लिया और ब्राह्मण वहां से रवाना हो गए। ब्राह्मणों के जाने के बाद, ब्राह्मणों के जाने के बाद राजा शुद्धोधन बड़े विचलित थे, बड़े मन में एक भावना थी कि इकलौता पुत्र है, अब ये सन्यासी बन जाएगा। ब्राह्मणों की बातों पर जब शुद्धोधन ने गौर फरमाया तो आखिरी लाइन शुद्धोधन को समझ में आई और आखिरी लाइन में ब्राह्मणों ने कहा था कि जिस दिन इस लड़के को ये पता चलेगा कि संसार में दुख किसे कहते हैं, ये सन्यास के रास्ते पे चला जाएगा। क्या हो अगर मैं कभी भी इस लड़के को जीवन में यही ना पता चलने दूं कि दुख किसे कहते हैं, न तो इसे जीवन में कभी ये पता चलेगा कि दुख किसे कहते हैं और न ही कभी ये सन्यास के रास्ते पे जाएगा, और मैं विधि का विधान पलट दूंगा। राजा शुद्धोधन चले विधि का विधान पलटने। ये जान ही नहीं रहे थे कि विधि का विधान तो स्वयं ब्रह्मा नहीं पलट सकते, जो भाग्य में लिखा है वो होकर रहेगा।
कहा जाता है कि राजा शुद्धोधन ने अपने पुत्र सिद्धार्थ की परवरिश महल के अंदर करनी शुरू की और महल में ऐशो आराम के सारे सामान मुहैया कराए। हर एक वो चीज़ जिससे सिद्धार्थ को खुशी मिलती, वो सब महल में ही उपलब्ध करा दी जाती। सारे के सारे सुख सुविधा के साधन, नौकर चाकर और सारी व्यवस्था महल में ही हुई। बच्चे को कभी महल से बाहर ही नहीं जाने दिया गया। ऐशो आराम से उसकी शिक्षा की व्यवस्था, सारी चीज़ें महल में कर दी गईं। नौकर चाकर सारे के सारे यंग और डायनेमिक प्लेस किए गए। कोई भी बूढ़ा व्यक्ति वहां होता ही नहीं था। सारे के सारे अच्छे सुव्यवस्थित और अच्छी चीज़ें ही महल में उपलब्ध कर, कराई जाती थीं और वही ऐशो आराम से बच्चे का जीवन बीतने लगा और उम्र बढ़ने लग गई। तो शुद्धोधन का बस एक ही मकसद था, मेरे बेटे को जीवन में कभी यह ना पता चले कि दुख किसे कहते हैं, और जब जीवन में कभी उसे यही नहीं पता चलेगा कि दुख किसे कहते हैं, न तो ये सन्यासी बनेगा और न कभी ये वैराग के रास्ते पे जाएगा। कहा जाता है कि ऐसा करते करते समय बीतता चला गया और सिद्धार्थ की उम्र हो गई 16 साल। कितना? 16 साल। सिद्धार्थ हो गए 16 ईयर के, 16 साल के। और जब सिद्धार्थ 16 साल के हुए तो राजा शुद्धोधन के मन में एक विचार आया। राजा शुद्धोधन के मन में विचार आया और शुद्धोधन ने कहा, भाई एक बात आप जानते हैं कि आज भी हमारे समाज में एक मानसिकता हमारे पेरेंट्स की रहती है कि अगर हम बच्चे की शादी करा दें तो बच्चा कुछ भी बनेगा, सन्यासी नहीं बनेगा। ये माया मोह में पड़ जाएगा, गृहस्थ जीवन जीना शुरू कर देगा और फिर ये सन्यास के रास्ते पर नहीं जाएगा। परिणाम, परिणाम ये हुआ, राजा शुद्धोधन ने सिद्धार्थ का 16 साल की उम्र में विवाह सुनिश्चित कर दिया, या आप कहें विवाह करा दिया। और शुद्धोधन ने 16 साल की उम्र में इनकी शादी कराई और इनकी पत्नी, पत्नी का नाम था यशोधरा। शुद्धोधन ने इनका विवाह करा दिया, इनकी पत्नी यशोधरा। और जब जीवन में पत्नी आई तो इनको एक पुत्र रत्न की प्राप्ति भी हो गई और इनका एक पुत्र भी हुआ जिसका नाम था, एक पुत्र हुआ जिसका नाम था राहुल। और राहुल का मतलब होता है बंधन। राहुल का मतलब बंधन।
बिल्कुल सही। अब सुनो मेरे प्यारे बच्चों, आगे की कहानी सुनिए। सिद्धार्थ का जीवन ऐशो आराम से बीतने लगा। महल में सारी सुख सुविधा के सामान मुहैया करा दिए गए। हर एक वो चीज जिससे सिद्धार्थ को खुशी मिलती वो महल में मिल जाती। कभी न तो सिद्धार्थ को महल से जाने दिया गया और न ही कभी ऐसी कोई चीज महल में हुई जिससे इनको दुख पहुंचे और इनका मन खिन्न हो। ऐशो आराम से जिंदगी बीतने लगी, सारे सुख सुविधा के साधन महल में मुहैया करा दिए गए। उम्र बढ़ती चली और उम्र हो गई सिद्धार्थ की उनतीस साल, और ये हो गए उनतीस साल के गृहस्थ जीवन जीने लगे। गृहस्थ जीवन के तहत अब हर एक चीज ये जीवन में अपने कर रहे थे। कहा जाता है कि उम्र बढ़ती चली गई और उम्र हो गई 29 इयर्स। और जब उम्र 29 की हो गई, उनतीस साल की हो गई, तो एक दिन इनके फादर शुद्धोधन इनसे बोले कि बेटा सिद्धार्थ, मैं चाहूंगा कि अब तुम राज संभाल लो, मैं चाहूंगा कि अब तुम मेरे स्थान पर गद्दी पर बैठ जाओ और मैं चाहूंगा कि अब तुम राजा बन जाओ। कहा जाता है कि राजा शुद्धोधन भी अब इस बात पर कहीं ना कहीं निश्चिंत हो चुके थे कि उनतीस साल हो चुकी है, अब गृहस्थ जीवन जी रहा है, अब कहीं भी संन्यास के रास्ते पर जाने के लक्षण नहीं है। बैरागी बनता है, सन्यासी बनता है बच्चा टीनेज की उम्र में, और वो उम्र अब निकल चुकी है। अब ये बनेगा तो एक चक्रवर्ती सम्राट बनेगा, बनेगा तो अब ये राजा बनेगा। लेकिन अब जब ऐसी बातें शुद्धोधन ने इनसे कही कि बेटा अब तुम गद्दी संभालो, मैं चाहूंगा अब तुम सम्राट बन जाओ, कहा जाता है कि सिद्धार्थ इस बात को सुनकर महल में आए और महल में इनका ही एक मित्र हुआ करता था जो कि इनका सारथी भी था, और इनके जीवन में बहुत बड़ा रोल अदा किया है इनके सारथी ने। सिद्धार्थ का ही एक सारथी जो कि इनका मित्र भी था, और आप सब जानते ही हैं, उनका नाम था चन्ना। सिद्धार्थ के जीवन को पलट कर रख देने वाला व्यक्ति अगर कोई हुआ तो वो कोई और नहीं, चन्ना था, जो कि इनका सारथी था। ये इनके रथ को चलाया करता था। अब एक बात आपको और बता दें कि अगर बात हम सारथी की कर रहे हैं तो बात सिद्धार्थ के घोड़े की भी होनी चाहिए। पेपर में प्रश्न पूछ लेते हैं, what was the name of Siddharth horse? Siddharth के घोड़े का नाम क्या था? तो आप सब जानते रहेंगे, सिद्धार्थ के घोड़े का नाम था कंथक। सिद्धार्थ के घोड़े का नाम कंथक। आप लोगों को परीक्षा के दृष्टिकोण से तीन घोड़ों के नाम याद रखने हैं जो पेपर में पूछे जाते हैं। सबसे पहला सिद्धार्थ का घोड़ा कंथक, महात्मा बुद्ध का घोड़ा कंथक। दूसरा आपको याद रखना है महाराणा प्रताप का घोड़ा, और महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम आप सब जानते ही हैं चेतक। इतिहास में बहुत फेमस हुआ है राणा प्रताप का घोड़ा चेतक।
<clears throat> राणा की पुतली फिरी नहीं तब तक चेतक मुड़ जाता था, वो आसमान का घोड़ा था। चेतक महाराणा प्रताप का घोड़ा, कंथक गौतम बुद्ध का घोड़ा, और तीसरा घोड़ा जो आपको याद रखना है परीक्षा के दृष्टिकोण से, वो याद रखना है रानी लक्ष्मीबाई का घोड़ा। और रानी लक्ष्मीबाई के घोड़े का नाम था बादल। चलिए अब एक छोटी सी कहानी यहाँ पर और है, वो भी समझ लीजिए, फिर उसके बाद यहाँ से पूछे जाने वाले सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस हो जाएंगे और हम फिर इसके आगे बढ़ेंगे। कहते हैं कि गौतम अपने महल में आए और अपने मित्र जो कि इनका सारथी भी था चन्ना से मुलाकात की, और गौतम ने चन्ना से कहा कि चन्ना, बड़ी खुशी की बात है कि मेरे फादर, मेरे पिताजी मुझे अब अगला सम्राट बनाने जा रहे हैं, मुझे अब अगला राजा बनाने जा रहे हैं और मैं अब सम्राट बनने जा रहा हूं चन्ना। लेकिन आज तक बड़े आश्चर्य की बात यह है कि मैंने अपनी टेरिटरी नहीं देखी, मैंने अपना साम्राज्य नहीं देखा और मैं अभी तक अपनी जनता से नहीं मिला। जब तक न मैं अपनी टेरिटरी देखूं, जब तक मैं अपनी जनता से न मिलूं, तब तक मैं एक अच्छा राजा बनकर कैसे उभर सकता हूं। एक अच्छा सम्राट, एक अच्छा राजा तो वही होता है जो जनता से रूबरू हो, जनता के दुख दर्द समस्याओं को सुने और उनकी समस्याओं का समाधान करे, जिसे अपने पूरी टेरिटरी के बारे में, जिसे अपने पूरे साम्राज्य के बारे में पूरी विस्तृत जानकारी हो। मैं एक अच्छा राजा तभी बन पाऊंगा जब मैं अपनी जनता से मिलूंगा, अपने एम्पायर को देखूंगा और फिर मैं सम्राट बनूंगा। कहते हैं कि चन्ना से जब ऐसी बातें कही गौतम ने, तो गौतम से चन्ना ने कहा कि गौतम, इसमें कौन सी बड़ी बात है, अभी बैठो तुम हमारे सिंह, हमारे रथ पर, हम तुम्हें ले चलते हैं, दिखाते हैं तुम्हारा पूरा एरिया कितना बड़ा है, तुम्हारी पूरी टेरिटरी कितनी बड़ी है, तुम्हारा साम्राज्य कहाँ कहाँ तक फैला हुआ है, और साथ में मिला लाते हैं तुम्हें अपनी जनता से भी। कहा जाता है कि चन्ना ने राजा शुद्धोधन से इजाजत ले ली, परमिशन ले लिया और बाहर ले जाने के लिए या गौतम को टेरिटरी घुमाने के लिए आश्वासन, इजाजत ले लिया शुद्धोधन से। कहते हैं इतिहासकार कि शुद्धोधन भी कहीं ना कहीं अब इस बात पर निश्चिंत थे, शुद्धोधन भी कहीं ना कहीं अब इस बात पर आश्वस्त थे कि उम्र उनतीस साल हो चुकी है, या अब ये लड़का कुछ भी बनेगा लेकिन बैरागी नहीं बनेगा। शायद उन ब्राह्मणों ने, शायद उन साधुओं ने जन्म के समय झूठ ही कह दिया होगा, ये कहीं भी वैराग के रास्ते पर जाने के लक्षण ही नहीं है, ये संन्यास के रास्ते पर ही जाएगा। कहते हैं कि शुद्धोधन ने परमिशन दे दी, और जब शुद्धोधन ने परमिशन दे दी तो चन्ना ने गौतम को रथ पर बैठाया और गौतम को रथ पर बैठाकर चन्ना निकल पड़ा अपने एम्पायर में, निकल पड़ा इनको पूरा का पूरा साम्राज्य घुमाने के लिए।
कहते हैं कि बस वहीं से गौतम का जीवन परिवर्तित होना शुरू हुआ। पहली बार गौतम महल के बाहर निकले थे, पहली बार ये अपनी टेरिटरी में गए थे और पहली बार इन्होंने अपने साम्राज्य को देखने के लिए बाहर कदम रखा था। जैसे ही ये महल से बाहर निकलते हैं, इनको चार ऐसी चीज़ें दिखाई देती हैं जो चीज़ें देखकर इनका पूरा हृदय परिवर्तित हो जाता है, दिमाग विचलित हो जाता है और मन बैराग के रास्ते पर चल पड़ता है। सुनिए अब पूरी कहानी। अब वो चीज़ें चार कौन सी थीं? फोर थिंग्स। हम कह सकते हैं कि वो चार चीज़ें जिनको देखकर गौतम का पूरा का पूरा मन विचलित हो गया, वो क्या था? तो आप जानेंगे। सबसे पहले गौतम ने देखा एक ओल्ड मैन। सबसे पहले गौतम ने देखा एक बूढ़ा आदमी, एक व्यक्ति जो करीब पचासी नब्बे साल का हो चुका था, बुजुर्ग हो चुका था, कमर झुक चुकी थी, लाठी लेकर चल रहा था। गौतम ने आज तक कभी बूढ़ा आदमी नहीं देखा था। गौतम के महल में सारे लोग यंग और डायनेमिक थे, कोई बूढ़ा आदमी था ही नहीं। गौतम ने जिंदगी में पहली बार इतना बूढ़ा आदमी देखा जिसकी कमर झुक चुकी थी, जो अब अपने जीवन के आखिरी पड़ाव पर था, लाठी लेकर कैसे भी चल रहा था। गौतम को पहली बार जब एक बूढ़ा आदमी दिखाई दिया, तब गौतम ने चन्ना से पूछा कि चन्ना, कौन है ये? चन्ना ने बड़े ही शांत और धैर्य के साथ गौतम को बताया कि गौतम, इसमें आश्चर्य की कोई बात नहीं, ये जीवन का एक पड़ाव है जो हमारे और आपके सबके जीवन में आना है। व्यक्ति कितना भी शक्तिशाली हो, व्यक्ति कितना भी ताकतवर हो, लेकिन वो अपने जीवन में इस पड़ाव को नहीं रोक सकता। एक दिन बुढ़ापा आएगा ही आएगा, और जब वो आएगा तो व्यक्ति ऐसा ही दिखाई देगा। गौतम से चन्ना ने पूछा कि चन्ना, बूढ़ा कौन होता है? चन्ना ने बताया कि गौतम, ये उम्र का एक पड़ाव है, आज नहीं तो कल हम और आप सब भी बूढ़े होंगे और इसी दौर से गुजरेंगे। गौतम को वो आदमी देखकर बड़ा आश्चर्यचकित लगा और गौतम को लगा कि मैं भी एक दिन अब ऐसे ही बूढ़ा हो जाऊंगा। दूसरा, गौतम ने देखा एक सिक मैन, या आप कहें बीमार आदमी। कुछ दूर आगे गए तो जब कुछ दूर आगे गए तो गौतम को एक बहुत ही बीमार आदमी नजर आया, जो इतना बीमार हो चुका था कि अब उसके शरीर का सारा बल, सारी शक्ति क्षीण हो चुकी थी। लोग उसे उठाकर दवा पिला रहे थे और किसी प्रकार उसके स्वास्थ्य को ठीक करने की कोशिश कामना कर रहे थे।
गौतम ने फिर चन्ना से पूछा कि चन्ना, इनके बारे में बताओ। चन्ना ने स्पष्ट बताया गौतम को। चन्ना बोला, गौतम, ये बीमारी है, ये बीमारी किसी को भी हो सकती है और जब शरीर को बीमारी पकड़ती है तो शरीर बलहीन, शक्तिहीन, कानहीन, कांतिहीन, तेजहीन हो जाता है और शरीर का सारा का सारा अट्रैक्शन, शरीर का सारा का सारा आकर्षण समाप्त हो जाता है और शरीर में अब इतना भी बल नहीं रहता कि व्यक्ति खुद उठ सके, खुद बैठ सके। गौतम से चन्ना ने जब ये बातें बताई तब गौतम ने चन्ना से एक बात और पूछी कि चन्ना, बीमारी किसको होती है? चन्ना बोला, गौतम, बीमारी किसी को भी हो सकती है। बीमारी अमीरी गरीबी नहीं देखती, बीमारी राजा रंग नहीं देखती, बीमारी निर्बल और दुर्बल नहीं देखती, बीमारी किसी को भी हो सकती है। गौतम ने पूछा कि चन्ना, क्या मुझे? गौतम से चन्ना ने कहा, चन्ना, तुम्हें भी बीमारी हो सकती है। बहुत आश्चर्य हुआ गौतम को ये बातें सुनकर। कहते हैं कि फिर गौतम और आगे गए और और आगे जाने के बाद गौतम ने देखा एक डेड मैन, या हम कहें एक मृत आदमी। कहते हैं कि एक व्यक्ति मर चुका था और लोग उसे अंतिम संस्कार के लिए राम नाम सत्य करते हुए लेकर जा रहे थे। गौतम ने कभी ऐसा दृश्य देखा नहीं था। मनुष्य के अंतिम संस्कार की प्रक्रिया कैसे होती है गौतम को पता नहीं था। गौतम के लिए सारी चीजें एकदम, मतलब आप कह सकते हैं गौतम इन सारे क्रियाकलापों से अनभिज्ञ थे। ये सब चीजें गौतम के लिए न्यू थी, एकदम नई थी। गौतम को ये सारी चीजें पहली बार देखने को मिल रही थी। गौतम ने फिर चन्ना से पूछा कि चन्ना, थोड़ा सा प्रकाश डालो, क्या चल रहा है ये? चन्ना ने पूरा प्रकाश डाल दिया। चन्ना ने बताया गौतम को कि गौतम, जीवन का एक ही सत्य है और वो सत्य कुछ और नहीं, वो सत्य मृत्यु है। मनुष्य जीवन में किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने में लगा हो, परंतु जिंदगी का भी अपना एक लक्ष्य होता है और वो लक्ष्य कुछ और नहीं, वो मृत्यु ही है। और ये व्यक्ति भी अब मृत्यु को प्राप्त कर चुका है और अब इस व्यक्ति को पंच तत्वों में विलीन करने जा रहे हैं, अब इस व्यक्ति का अंतिम संस्कार करने जा रहे हैं और अब इस व्यक्ति की सारी की सारी कहानी इस दुनिया से समाप्त हो चुकी है और ये व्यक्ति अब दुनिया के लिए मात्र एक कहानी बन के रह जाएगा। अब इस व्यक्ति का इस ब्रह्मांड में, इस संसार में कोई वजूद नहीं रह जाएगा। अब ये सिर्फ लोगों की कहानियों में, लोगों के बातों में ही रहेगा और इसका जीवन समाप्त हो चुका है। इसके जीवन की जो जीवन धारा थी वो रुक चुकी है, कार्यकाल खत्म है इसका इस संसार से। इतने समय के लिए ही आया था, ये अपना समय पूरा कर चुका है और ये अब फिर से पुनः जा रहा है। कहा जाता है कि आश्चर्य की बात, गौतम ने चन्ना से पूछा कि चन्ना, मरता कौन है? चन्ना ने गौतम से बताया कि गौतम, इस ब्रह्मांड में, इस संसार में जितने भी लोग आपको दिखाई दे रहे हैं, इनमें से कोई जिंदा नहीं बचेगा। जीवन का एकमात्र सत्य है, वो है मृत्यु। हम और आप जीवन में किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने में लगे हों, परंतु जिंदगी का भी अपना एक लक्ष्य है और वो लक्ष्य कुछ और नहीं, मृत्यु है। फर्क बस इस बात का आता है कि आप जीवन में पहले अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हैं या जिंदगी का लक्ष्य पहले आपको प्राप्त कर लेता है।
जिंदगी में मृत्यु ही एकमात्र सत्य है, बाकी सब इस संसार में मिथ्या है। और लोग भौतिक चीज़ों के प्रति आकर्षित होते हैं, लोग भौतिकवाद के प्रति लगे रहते हैं और पूरे जीवन को जो एक अनमोल जीवन है भौतिक चीज़ों को प्राप्त करने में बिता देते हैं और वो चीज़ें जीवन में कभी साथ नहीं रहती और एक दिन व्यक्ति उन सारी भौतिक चीज़ों को यहीं छोड़कर इस संसार से विदा ले लेता है। ये सुनकर गौतम बड़े ही आश्चर्यचकित थे और बड़े ही विचलित थे। कहते हैं कुछ दूर और आगे गए और कुछ दूर और आगे जाने के बाद गौतम को दिखाई दिया एक मोंक, या आप कहें सन्यासी। गौतम को एक सन्यासी या मोंक दिखाई दिया। कुछ दूर और आगे जाने के बाद गौतम की निगाह एक सन्यासी पर पड़ी, एक मोंक पर पड़ी जो लोगों को अच्छी अच्छी बातें बता रहा था, जो लोगों को जीवन जीने का तरीका सिखा रहा था, जो लोगों को सत्कर्म और सही रास्ता दिखा रहा था, जीवन को किस तरीके से जीना है ये बता रहा था। संसार में भौतिक चीज़ों को छोड़कर प्रभु के चरणों में जाने की बातें कर रहा था, लोगों को सुमार्ग बता रहा था। उसके चेहरे पर एक अलग तेज था, न तो कुछ पाने की इच्छा थी, न तो मन में किसी भी चीज़ को खोने का गम था। अच्छी अच्छी बातें बताते हुए वो चला जा रहा था। जहां कहीं भूख लगती किसी से भी कुछ मांगता, भोजन ग्रहण करता और जहां थकान महसूस होती वो वहीं पर पेड़ के नीचे बिछाकर सो जाता। गौतम ने चन्ना से पूछा कि चन्ना, ये महापुरुष कौन है? गौतम को चन्ना ने बताया कि गौतम, यह एक सन्यासी हैं, ये एक फकीर हैं, ये एक साधु हैं और इनका भौतिक चीज़ों से कोई मतलब नहीं है। ये आप जीवन में एक ही लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं, मोक्ष को। ये सारा जीवन लोगों को अच्छी अच्छी शिक्षाएं देंगे, लोगों को सुमार्ग पे ले जाएंगे, लोगों को अच्छी अच्छी बातें बताते हुए एक दिन ये मृत्यु को प्राप्त करेंगे और यह इस माया मोह के जाल से मुक्त होकर परम ईश्वर को प्राप्त करेंगे। कहा जाता है कि ये चारी चीजें देखकर जब गौतम वापस आए, इन सारी चीजों को देखकर जब सिद्धार्थ वापस आए तो महल में वो सारी चीजें सुख सुविधा के उपलब्ध थीं जो अभी तक ये भोग रहे थे। महल में वो सारी चीजें थीं जिनका अभी तक ये आनंद ले रहे थे, लेकिन अब उनमें से कोई भी चीजें गौतम को अच्छी नहीं लग रही थीं। अब गौतम को सिर्फ एक ही बात मन में सूझ रही थी, गौतम बस वही चार चीजें याद कर रहे थे जिन चीजों को ये अभी तक देखते हुए आए थे। गौतम यही सोच रहे थे कि एक दिन जीवन में मैं बूढ़ा हो जाऊंगा, बीमार हो जाऊंगा और एक दिन मर जाऊंगा। जब मुझे जीवन में एक दिन बूढ़ा ही होना है, बीमार ही होना है और मृत्यु को प्राप्त ही करना है, तो मैं अपने इस अमूल्य जीवन को क्यों गंवा रहा हूं? इस संसार में जब सारी चीजें भौतिक हैं, नश्वर हैं, तो इस नश्वर चीजों के पीछे मैं क्यों भाग रहा हूं? क्यों ना मैं भी जीवन के वास्तविक सत्य को प्राप्त करने की कोशिश करूं। कहा जाता है कि बस यही वो चार दृश्य थे जिन दृश्यों को देखने के बाद महात्मा बुद्ध का पूरी तरह से हृदय परिवर्तित हो गया। मन में वैराग्य की भावना ने जन्म ले लिया और फिर महात्मा बुद्ध संन्यास के रास्ते पर निकल पड़े।
गौतम संन्यास के रास्ते पर निकल पड़ते हैं। अब इसके आगे की कहानी आप लोग अगले पेज पर। <clears throat> कहा जाता है कि बस यही वो चार चीजें थीं जिनको देखकर गौतम का हृदय परिवर्तित हो जाता है और at the age of 29 years, 29 साल की उम्र में गौतम ने घर छोड़ दिया। He left the home. Hindi में भी लिख लेंगे, 29 वर्ष की आयु में सिद्धार्थ ने गृह त्याग किया। अपनी पत्नी और अपने पुत्र को सोता छोड़कर गौतम रात्रि के अंधेरे में घर छोड़कर चले गए। पत्नी और पुत्र को सोता छोड़कर घर छोड़कर गए थे ये, और इनको घर से ले जाने वाला कोई और नहीं, चन्ना ही था। रात्रि के अंधेरे में चन्ना ने इनको अपने रथ पर बैठाया और अपने रथ पर बैठाकर चन्ना इन्हें घर से बाहर लेके चला गया। पत्नी को क्यों सोता छोड़कर गए थे ये, तो इस पर भी विचार करते हैं इतिहासकार कि शायद अगर पत्नी को बता देते तो पत्नी इनको जाने ना देती, माया मोह के जाल में फंसा लेती और ये रुक जाते, इसलिए पत्नी को सोता छोड़कर गए थे। अच्छा, एक बात मैं आप लोगों को और बताता चलूं कि गौतम शाक्य कुल के क्षत्रिय थे, इनके फादर शाक्य कुल के क्षत्रिय थे, इसीलिए महात्मा बुद्ध को ही, गौतम बुद्ध को ही शाक्य मुनि भी कहा जाता है। इसलिए गौतम को शाक्य मुनि भी कहते हैं, क्योंकि ये शाक्य कुल के क्षत्रिय थे, शाक्य मुनि कहा जाता है, लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है। और गौतम ने लाइट ऑफ एशिया गौतम को पश्चिमी सभ्यता के लोगों ने कहा है। आइए अब आगे की बात मैं बता रहा था। अच्छा, एक बात आप जानेंगे, आप पेपर में क्वेश्चन क्या पूछते हैं, पेपर में प्रश्न पूछते हैं कि Buddhism में, बौद्ध धर्म में महात्मा बुद्ध के घर छोड़ने की व्यवस्था जो थी, या आप कहें बौद्ध धर्म में महात्मा बुद्ध के गृह त्याग को क्या कहा जाता है, तो आप लोग जानेंगे बौद्ध धर्म में महात्मा बुद्ध के घर छोड़ने की जो क्रिया है उसको कहते हैं महाभिनिष्क्रमण।
महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। और गौतम को रात्रि के अंधेरे में चन्ना रथ से ले गया और रथ से ले जाकर वहीं पास में ही एक नदी बहती थी जिसको कहा जाता था अनोमा नदी। अनोमा नदी के तट पर, अनोमा नदी के तट पर गौतम ने अपना सर मुड़वाया। अनोमा नदी के तट पर गौतम ने अपने सारे शाही वस्त्र त्यागे। अनोमा नदी के तट पर ही गौतम ने संन्यासी का रूप धारण किया। पेपर में प्रश्न पूछते हैं, गौतम संन्यासी कहाँ बने? तो आप लोग एक बात ये भी ध्यान रखेंगे, ये सब फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं जो परीक्षा में पूछे जाते हैं। At the bank of Anoma river he became monk. Anoma नदी के तट पर गौतम बुद्ध संन्यासी बने। अब आपको गौतम बुद्ध के जीवन से तीन नदियां याद रखनी हैं जो परीक्षाओं में बहुत पूछी जाती हैं। सबसे पहली नदी अभी हमने जिक्र कर लिया, दो नदियों का जिक्र अभी हम और करेंगे। तीन नदियां पूछी जाती हैं। पहली, कौन सी नदी के तट पर गौतम संन्यासी बने थे? दूसरा, कौन सी नदी के तट पर गौतम को ज्ञान प्राप्त हुआ था? तीसरा, कौन सी नदी के तट पर गौतम का देहांत या आप कहें मृत्यु हुआ, या आप ये भी कह सकते हैं कौन सी नदी के तट पर गौतम को महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई। बिल्कुल सही, राजेश जी हमारे साथ जुड़े हैं जो कि इसका आंसर बिल्कुल सही दे रहे हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, अब इसके आगे की कहानी बताता हूं। एक बात आप ये जानते हैं कि ज्ञान प्राप्त करने के लिए सबसे जरूरी होता है गुरु का मिलना। और कभी भी आपको अगर तपस्या करनी हो, ज्ञान प्राप्त करना हो, तो ज्ञान प्राप्त करने के लिए गुरु का मिलना जरूरी होता है। कहा जाता है कि गौतम बुद्ध वहां से गए वैशाली, और वैशाली में ही गौतम को गुरु मिले। और आपको गौतम के दो गुरु याद रखने हैं जो पेपर में पूछी जा, पूछे जाते हैं। Who was the guru of Gautam Buddha? तो आपको गौतम के दो गुरु याद रखने हैं। कौन कौन? मैं देख रहा हूं यहां कमेंट में राजेश जी हैं और इसका सही उत्तर दे रहे हैं। एक आपको याद रखना है अलार कलाम, और दूसरे रुद्रक रामपुत्र। गौतम के दो गुरु थे, एक का नाम अलार कलाम और दूसरा रुद्रक रामपुत्र। बिल्कुल सही, अलार कलाम और रुद्रक रामपुत्र महात्मा बुद्ध के दो गुरु थे। और अलार कलाम मिले वैशाली में और रुद्रक रामपुत्र राजगृह में। अलार कलाम वैशाली में मिले और रुद्रक रामपुत्र राजगृह में मिले। और आपको बता दें कि एक से सांख्य दर्शन और एक से योग दर्शन की शिक्षा प्राप्त की, और शिक्षा प्राप्त करके सांख्य दर्शन और योग दर्शन की गौतम बुद्ध आगे गए और इनकी मुलाकात हुई पांच ब्राह्मणों से। और ये गए गया, जहां पर इनकी मुलाकात होती है, ये जाते हैं गया और वहां पर इनकी मुलाकात हुई पांच ब्राह्मणों से। और उन्हीं पांच ब्राह्मणों के साथ गौतम बैठकर उन्हीं पांच ब्राह्मणों के साथ गौतम ने शुरुआत की तपस्या करनी। और कहा जाता है कि जब गौतम इन पांच ब्राह्मणों के साथ तपस्या कर रहे थे तो इन पांचों ब्राह्मणों ने गौतम के साथ एक साल तो तपस्या की, परंतु एक साल इनके साथ तपस्या करने के बाद उन पांच ब्राह्मणों ने इनका साथ छोड़ दिया और उन्होंने कहा कि हम तुम्हारे साथ तपस्या नहीं कर सकते क्योंकि तुम अपनी तपस्या को ठीक से नहीं करते। कहा जाता है कि उन पांच ब्राह्मणों ने एक साल तपस्या करने के बाद गौतम का साथ छोड़ दिया, लेकिन गौतम ने अपनी तपस्या को कंटिन्यू रखा। गौतम तब तक तपस्या करते रहे जब तक इन्हें ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई, और गौतम छह साल की कठिन तपस्या के बाद इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो अब एक बात आप ये भी जानेंगे, after the meditation of six years he got enlightenment. हम कह सकते हैं छह वर्षों की कठिन तपस्या के बाद इन्हें महाज्ञान की प्राप्ति हुई। छह वर्षों की कठिन तपस्या के बाद महात्मा बुद्ध को महाज्ञान की प्राप्ति हुई और तभी ये बुद्ध कहलाए। अब यहां से दो क्वेश्चन आप ध्यान रखेंगे, पेपर में पूछे जाते हैं। एक, कौन सी नदी के किनारे? तो आप ध्यान रखेंगे रिवर, जिस नदी के किनारे गौतम को ज्ञान प्राप्त हुआ था, आप सब जानते ही हैं, निरंजना नदी। At the bank of Niranjana river, Niranjana नदी के किनारे गौतम को ज्ञान की प्राप्ति होती है। कितने उम्र में ज्ञान की प्राप्ति होती है? तो आप जानेंगे कि उनतीस साल की उम्र में घर छोड़ा था, छह साल तपस्या की थी, तो अब गौतम की उम्र हो चली थी पैंतीस साल। पेपर में पूछा जाता है गौतम को ज्ञान की प्राप्ति किस उम्र में हुई थी, तो at the age of thirty five years he got enlightenment. इन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती है कौन से वृक्ष के नीचे? तो आप ध्यान रखेंगे वो ट्री था, या हम कहें वो वृक्ष जिसके नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, तो वो था पीपल। पीपल के पेड़ के नीचे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई और जब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई तो उसके बाद ही ये कहलाए बुद्धा, ये महात्मा बुद्ध के नाम से फेमस हुए। अब एक बात आपको और बता दें कि Buddhism में महाज्ञान को या एनलाइटनमेंट को कहा जाता है निर्वाण। इन्हें निर्वाण की प्राप्ति हुई। बौद्ध धर्म के कुछ टर्म्स हैं जो आपको समझने पड़ेंगे, जो पेपर में पूछे जाते हैं। महाज्ञान को कहा जाता है निर्वाण, एनलाइटनमेंट को कहते हैं निर्वाण। और गौतम बुद्ध का घर छोड़ना महाभिनिष्क्रमण कहलाता है। गौतम बुद्ध का घर छोड़ना महाभिनिष्क्रमण कहलाता है। गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति निर्वाण के नाम से जानी जाती है। और जब गौतम को निर्वाण की प्राप्ति हुई या आप कहें ज्ञान की प्राप्ति हुई, तो उसके बाद व्यक्ति क्या करेगा? और आप जानते हैं कि जब ज्ञान की प्राप्ति होती है तो फिर व्यक्ति ज्ञान देता है। गौतम बुद्ध ने वहां वहां पर एक लड़की थी जो गाय चरा रही थी, नाम था सुजाता। सुजाता नाम की कन्या के हाथों खीर खाया और खीर खाकर अपना अनशन तोड़ा। और अनशन तोड़ने के बाद अब गौतम फिर से गए उन्हीं पांच ब्राह्मणों के पास और उन्हीं पांच ब्राह्मणों को सबसे पहला प्रवचन दिया। वही पांच ब्राह्मण जो इनका साथ छोड़कर चले गए थे। और आपसे प्रश्न पूछते हैं कि गौतम बुद्ध ने अपना सबसे पहला उपदेश, फर्स्ट सरमन, प्रथम उपदेश कहाँ दिया? तो यहां से कुछ फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं जो पेपर में पूछे जाते हैं, आप लोग समझते चलेंगे। गौतम बुद्ध के द्वारा अपना प्रथम उपदेश, फर्स्ट स्पीच, प्रथम उपदेश या आप कहें फर्स्ट सरमन दिया गया उत्तर प्रदेश में सारनाथ में। आप सब जानते हैं कि सारनाथ Buddhism में एक बहुत फेमस जगह है और ये है कहाँ? उत्तर प्रदेश, बनारस, आप सब जानते ही हैं। और गौतम बुद्ध का प्रथम उपदेश ही Buddhism में कहलाता है, गौतम बुद्ध का प्रथम उपदेश ही कहलाता है धर्म चक्र प्रवर्तन। गौतम बुद्ध का प्रथम उपदेश ही Buddhism में कहलाता है धर्म चक्र प्रवर्तन। और बिल्कुल सही मैं देख रहा हूं राजेश जी बिल्कुल सही हमारे साथ जुड़े हैं और इनका आंसर भी बिल्कुल सही आ रहा है। प्रथम उपदेश तो सारनाथ में दिया, लेकिन आपसे प्रश्न पूछेंगे कि गौतम बुद्ध ने अपना सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ दिया? गौतम बुद्ध ने अपना सबसे ज्यादा उपदेश हम कह सकते हैं सर्वाधिक उपदेश, मैक्सिमम स्पीच, सर्वाधिक उपदेश, सर्वाधिक उपदेश उत्तर प्रदेश में ही श्रावस्ती जिले में दिया। उत्तर प्रदेश में ही श्रावस्ती जिला है और श्रावस्ती में ही गौतम ने अपने सबसे ज्यादा उपदेश दिए हैं। गौतम बुद्ध ने अपने उपदेश किस लैंग्वेज में दिए तो आप ये भी जानते रहिए, Buddhism में मैक्सिमम चीजें जो जिस भाषा में हैं वो है पाली भाषा। गौतम बुद्ध का प्रथम शिष्य, कुछ फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं, आप समझते चलेंगे। गौतम बुद्ध के प्रथम शिष्य एक तपस्सु और एक भल्लिक। तपस्सु और भल्लिक नाम के शूद्र बालकों को ही गौतम बुद्ध ने अपना सबसे पहला शिष्य बनाया। लेकिन एक बात आप जानेंगे कि उन दिनों तपस्सु और भल्लिक को ही शिष्य बनाने के पीछे भी गौतम का अपना एक कारण था। कारण ये था कि लोग उस समय शूद्रों को ज्ञान नहीं दिया करते थे और गौतम को यही मिथ तोड़ना था कि ज्ञान का अधिकार सबको होता है। इसीलिए सबसे पहला शिष्य ही तपस्सु और भल्लिक नाम के दो शूद्र बालक बनाए गए। लेकिन गौतम के प्रिय शिष्य कौन थे, तो ये बात भी आप जानेंगे कि गौतम के सबसे प्रिय शिष्यों में नाम आता है आनंद और उपाली का। फेवरेट डिसाइपल या हम कहें प्रिय शिष्य, तो गौतम के प्रिय शिष्यों में नाम आता ही है किसका? नाम आता है आनंद एवं उपाली का। आनंद एवं उपाली नाम के इनके जो दो डिसाइपल थे, दो शिष्य थे, वही गौतम के सबसे प्रिय शिष्यों में थे।
इसके बाद आप सब जानते ही हैं कि गौतम बुद्ध के द्वारा ही बौद्ध संघ की स्थापना की गई और गौतम बुद्ध ने बौद्ध संघ की स्थापना करके त्रिरत्न दिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन्होंने बौद्ध संघ की स्थापना की और इनके द्वारा ही त्रिरत्न दिए गए। और वो त्रिरत्न हैं क्या? वो त्रिरत्न हैं बुद्धा, धम्म, संघ। बुद्ध धम्म संघ बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं, महात्मा बुद्ध के द्वारा दिए गए। और अगली बात आप ये जानेंगे कि ये तो बात मैंने आपको बता ही दी थी कि गौतम बुद्ध के जो प्रिय शिष्य आनंद और उपाली थे, गौतम बुद्ध के पहले भी कोई नहीं और गौतम बुद्ध के बाद भी कोई नहीं, आनंद और उपाली केवल इनके प्रिय शिष्य ही रह गए। और गौतम बुद्ध की पहली महिला शिष्य कौन बनी? तो आप सब जानते हैं कि गौतम बुद्ध की महिला शिष्य कोई और नहीं, इन्हीं की मौसी प्रजापति गौतमी थी। इन्हीं की मौसी प्रजापति गौतमी ही इनकी महिला शिष्य थी। और अंतिम बात और आज के लिए आप याद रखेंगे, गौतम बुद्ध की मृत्यु कब हुई? कमेंट करके बताइए, मैं आप लोगों के कमेंट का इंतजार कर रहा हूं, देख रहा हूं मैं कमेंट। मैं सबसे पहले देखना चाहूंगा कौन इसका आंसर सबसे पहले देता है। गौतम बुद्ध की मृत्यु कब हुई? मैं देख सकता हूं बहुत सारे बच्चे जुड़े हैं। चलिए मैं ही बताता हूं आपको। डेथ चार सौ तिरासी बीसी में he died in Kushinagar. चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में हुई। अब यहां से एक बात आप जानेंगे, महात्मा बुद्ध की मृत्यु को Buddhism में कहा जाता है महापरिनिर्वाण। बौद्ध धर्म के कुछ टर्म्स हैं जो आपको समझने पड़ेंगे, पेपर में पूछे जाते हैं। महात्मा बुद्ध की मृत्यु को महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। 483 बीसी उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में इनको महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई। और कौन सी नदी के किनारे, नदियां तीन मैंने आपको बताई थी, याद रखनी होंगी। एक ये भी आप याद रखेंगे, at the bank of हिरण्यवती रिवर, हिरण्यवती नदी के किनारे चार सौ तिरासी बीसी में महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई। मेरे प्यारे बच्चों, कहानी आज यहीं रोकी जाएगी और आप सबका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। आप सब हमारे साथ जुड़े रहे और कहानी को समझते रहे। Buddhism की कहानी आगे कंटिन्यू होगी। गौतम बुद्ध के द्वारा संसार में दुख और दुखों का क्या कारण है, दुखों का क्या निवारण है, अष्टांगिक मार्ग बताए गए। बौद्ध धर्म में गौतम बुद्ध के बाद बौद्ध धर्म को बहुत ज़्यादा अशोक ने फैलाया। और आपको बताएंगे अगली क्लास में कि बौद्ध धर्म में Buddhism को लेकर कुछ डिस्प्यूट हुए जिनको सुलझाने के लिए बौद्ध संगतियां बुलाई गईं। और मेनली हमें बौद्ध धर्म में चार बौद्ध संगतियां पढ़नी हैं कि कब किस राजा ने ऑर्गेनाइज करवाया, कौन उसका चेयरमैन था, क्या उसमें रिजल्ट रहा, इन सारे के सारे मुद्दों पे चर्चा होगी अगली क्लास में। आज कहानी यहीं रोकी जाएगी। बहुत बहुत आभार आप सबका, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, आप जुड़े रहे। चलिए मुलाकात होगी आपसे फिर अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।